नमस्कार, मैं हूं उत्कर्ष चतुर्वेदी, आप देख रहे हैं अमर उजाला और आज आपका पसंदीदा शो खबरों के खिलाड़ी आप देख रहे हैं लाइव। क्यों? क्योंकि आज एक ऐसी तारीख है, एक ऐसा दिन है, एक ऐसा उत्सव है, एक ऐसा अवसर है जिसे पूरा देश अपनी निगाहों से देख रहा है और इसलिए हमें लगा कि आपके पसंदीदा शो को आज आपके बीच में लाइव लेकर आना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या पहुंच चुके हैं और अयोध्या में रामलला की जन्मभूमि, जो उस जन्मभूमि पर वहां पर जहां मंदिर बन रहा है, जहां पर प्राण प्रतिष्ठा होनी है अगले साल 22 जनवरी को, आज उस अयोध्या धाम के ढेर सारे विकास कार्यों का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या तो लोकार्पण करेंगे या शिलान्यास करेंगे, उद्घाटन करेंगे। एयरपोर्ट से लेकर रेलवे स्टेशन, वहां की सड़कें, कई बड़ी परियोजनाएं, कई सारी चीजें हैं जो आज तस्वीरों के माध्यम से इस देश की और दुनिया की तमाम जनता जो है और राम भक्त जो हैं वो भी देखेंगे। लेकिन इन सब के बीच में जैसा अक्सर इस देश में होता आया है कि कोई भी अवसर क्यों ना हो, कोई भी मुद्दा क्यों ना हो, वो अमूमन राजनीति का हिस्सा बन जाता है। Ram Mandir, Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा और उस दिन होने वाले समारोह को लेकर जो निमंत्रण पत्र बांटे जा रहे हैं, जिनकी तस्वीरें हम देख रहे हैं, वो भी राजनीति का मुद्दा बन गया है। प्रभु श्री राम हमेशा से भारतीय राजनीति के चाहे अनचाहे केंद्र में बने रहे और बिना किसी देरी के इसी विषय पर चर्चा करने के लिए आज के हमारे हमेशा की तरह बड़े पैनल से आपका परिचय कराता हूं। राखी बख्शी मैम हमारे साथ जुड़ी हैं एक अंतराल के बाद, और बहुत बहुत स्वागत है आपका कि आप खबरों के खिलाड़ी शो का हिस्सा बनी। राहुल महाजन सर, बहुत बहुत स्वागत आपका भी। समीर चौगाकर जी, और लगातार हम कहते हैं अभिन्न हिस्सा हैं और खूब प्यार हमको आप, आपकी ओर से मिला था और उस प्यार को ये पूरी टीम याद रख सकती है। प्रेम कुमार जी, दर्शकों के कमेंट पर आपका नाम जरूर होता है, खूब याद किया जाता है, खूब स्वागत आपका। और जयदीप कर्णिक जी, संपादक अमर उजाला डिजिटल, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और जैसा मैंने कहा, देरी नहीं आ, किसी भी सवाल जवाब को लेने में, क्योंकि लाइव है। राहुल जी, निमंत्रण पत्र बांटे जा रहे हैं, कोई कह रहा है हम नहीं जाएंगे, कोई कह रहा है सोचेंगे हम जाएं या डेलीगेशन जाए, कोई कह रहा है भगवान के द्वार पर निमंत्रण की क्या जरूरत है। श्री राम जब से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, राजनीति को देखते आ रहे हैं, खबरों को करते आ रहे हैं, और आपने भी कई खबरें कवर की होंगी, चाहे कोई भी कुछ कहे, लेकिन भारत में राजनीति का केंद्र बन जाते हैं। अब जबकि इवेंट इतना पास है, आज एक निर्माण कार्य दिख रहा है और उसके बाद एक महीने से भी कम का वक्त है, उस इवेंट में, उस बड़े अवसर में, क्या आपको लगता है कि राम केंद्रित राजनीति 2024 में होनी है?
देखिए, चाहे चाहे या अनचाहे, ये जो है किसी भी, जैसे 2024 का चुनाव आएगा उससे पहले क्योंकि रामलला विराजमान होंगे तो ये राजनीति में इसका असर तो होगा ही होगा।
देखिए, बीजेपी की राजनीति में Ram Mandir का, चाहे बीजेपी उसे अपनी आस्था का केंद्र मानती है, लेकिन उसकी राजनीति में उसका असर है। और ये हम सब जानते हैं कि लाल कृष्ण आडवाणी की पूरी यात्रा, जो आंदोलन उन्होंने खड़ा किया, उसके कारण भी बीजेपी को जिस तरह का फ़ायदा हुआ, हिंदुत्व मतलब हिंदू समाज जो है उसने बीजेपी को जिस तरह से एक्सेप्ट किया, तो वो फ़ायदा हमेशा पहुंचेगा। अब आती है इसको लेके राजनीति की बात। अपोजिशन का ये आरोप है कि बीजेपी जो है इसे राजनीतिक इस्तेमाल कर रही है चुनाव में, यही आरोप है। तो मैं ये कहता हूँ कि क्यों ना हो। देखिए, नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी वन की जो वॉर हुई जिसमें बांग्लादेश बना, वो क्या इंदिरा गांधी ने उसका राजनीतिक इस्तेमाल नहीं किया? क्या इंदिरा गांधी ने वो काम किया था या देश ने वो काम किया था? देखिए, जब कोई बड़ा काम होता है तो जो भी सत्ताधारी दल होता है जो कि उसकी परमिशन देता है उसको फ़ायदा होता है। अब आते हैं बयानों को लेकर। कांग्रेस जो है असमंजस में है। सैम पित्रोदा का एक बयान आया कि भाई Ram Mandir का जो है उसको राजनीतिक रंग दिया जा रहा है, ये सैम पित्रोदा का बयान आया। अब सैम पित्रोदा की को ये बताते हैं कि पीछे क्या हुआ है। क्या जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी जो हैं वो नेपाल में टेंपल में नहीं गए थे? क्या इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और सोनिया गांधी महाकालेश्वर के टेंपल में तीन तीन बार नहीं जा चुके हैं? क्या अभी जो राजीव गांधी थे 1977 में, क्या उन्होंने मंदिर से अपनी एक यात्रा शुरू नहीं की थी? तो ये सब याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है हमें। लेकिन आप जब इस तरह की बात करते हैं कि राजनीति से धर्म को दूर रखना चाहिए, जब सैम पित्रोदा इस तरह की बात करते हैं, उन्हें अपनी पार्टी के जो पास्ट है उसे देख लेना चाहिए अच्छे से, तो उनको समझ आएगा कि किस तरह से भारत में हमेशा से जो धर्म है वो कहीं ना कहीं राजनीति में जुड़ा रहा है। अब बात करते हैं शिवसेना की। चलिए, शिवसेना का एक बयान आया कि जो है ये बीजेपी का पूरा सम्मेलन है, हम क्यों जाएं। देखिए, शिवसेना का हक बनता है वैसे ये पूरे Ram Mandir के उसमें उनको जाना भी चाहिए मेरे हिसाब से। जिस तरह से शिवसेना की पूरी राजनीति जो है वो Ram Mandir के आसपास रही है, हम जानते हैं कि शिव सैनिकों ने उसमें किस तरह से पार्टिसिपेट किया, तो शिवसेना का एक हक बनता है, मुझे लगता है कि उनको जाना चाहिए, उन्हें बुलाना भी चाहिए। बात आती है अखिलेश यादव और उनकी पत्नी के बयानों की, जो प्रमुखता से देखे गए। अब जो डिम्पल यादव है उनके बयान बहुत अच्छा था और बहुत ही सुलझा हुआ बयान था कि मुझे निमंत्रण आएगा तो हम जाएंगे, निमंत्रण नहीं आया तब भी जाएंगे, ये उन्होंने कहा। अखिलेश यादव ने भी अपनी जिस तरह की उसकी शैली है घुमा फिरा के वो बात करते हैं, तो उन्होंने कहा कि अगर भगवान बुलाएंगे तो मैं जाऊंगा। तो देखिए, वो भी इसको अफोर्ड नहीं कर सकते कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में वो इस तरह का कोई कदम उठाएं कि वो ये विरोध करें कि नहीं नहीं हम नहीं जाएंगे। अब आती है तृणमूल कांग्रेस या ममता बनर्जी की बात। देखिए, बंगाल जो है, पश्चिम बंगाल जो है, वो एक टिपिकल चुनावी अगर उसको रूप से देखें तो एक बहुत ज़्यादा टिपिकल है।
बंगाल में मुस्लिम पॉपुलेशन जो है वो अट्ठाईस फीसदी, सत्ताईस अट्ठाईस फीसदी के आसपास है और बहुत सारे मालदा का इलाका और एक दो और मुर्शिदाबाद का इलाका, ये ऐसे इलाके हैं जहां पर अस्सी फीसदी जो सीटें हैं उस पर पूरा मुस्लिम बाहुल्य इलाका है और वो असर डालते हैं। तो ममता बनर्जी के लिए बड़ा मुश्किल है कि वो उस राजनीति के तहत ऐसा कोई बयान दें जो कि ये दिखाता हो कि वो कहीं ना कहीं उनका हिंदुत्व उसके लिए झुकाव है। लेकिन क्या ममता बनर्जी अपने ही राज्य में एक बड़ा मंदिर का निर्माण नहीं कर रही हैं जिसमें वो सरकार के पैसे से उसका निर्माण कर रही हैं? तो क्या ऐसा नहीं हो रहा है? तो मेरा ये कहना है कि ठीक है, राजनीतिक बयान जो भी हो, लेकिन हम अगर सच्चाई की तरफ जाएंगे तो इनमें से कोई भी नेता ऐसा नहीं होगा जो मन से ना चाहे कि वो Ram Mandir के इस उत्सव में शामिल ना हो। अब राजनीतिक मजबूरियां जो भी हों वो हम देख सकते हैं।
जैसा आप कह रहे हैं कि राजनीतिक मजबूरी जो भी हो, मैं राखी जी आपके पास सवाल को ले जाता हूँ। हमने कुछ तस्वीरें देखी, स्मृति ईरानी हैं, वो कह रही हैं कि मैं अपने इलाके के लोगों को ले जाऊंगी और जो जन्मभूमि है जहां पर वो मंदिर का कार्यक्रम हो जाएगा बाईस जनवरी के बाद मैं उनको दिखाऊंगी। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, वो उन कार्यक्रमों में का हिस्सा हो रहे हैं जहां से कुछ चावल यहाँ पर कुछ सहयोग अयोध्या भेजे जाएंगे। क्या ये नहीं लग रहा कि 22 जनवरी के बाद भी भारतीय जनता पार्टी, उनकी सरकारें, उनसे जो राज्यों में भी सरकार है या उनके तमाम जो नेता हैं, चाहे वो सांसद हों विधायक हों, वो इस कार्यक्रम को एक राजनीतिक एजेंडे के तौर पर भी और बढ़ाना चाहते हैं? और जैसा राहुल जी ने भी कहा कि चाहे अनचाहे तो वो राम राजनीति का हिस्सा हो ही रहे, क्या इसका माइलेज लेने की भी कोशिश होगी? ये सब कुछ सिर्फ 22 जनवरी तक, उस भव्यता तक, उस प्राण प्रतिष्ठा तक सीमित नहीं रहेगा?
नहीं, लेकिन मैं इसको इस तरह से भी देखती हूँ कि आस्था और भावनाओं का विषय है, और जहाँ तक अगर हम भारतीय राजनीति को समझते हैं, बीजेपी की भी अपनी राजनीति को समझते हैं, दो चीज़ों से फिर भी जोड़ना चाहूँगी और फिर आपके स्पष्ट सवाल का भी जवाब मैं दूंगी। पहले तो ये कि अगर दो बड़ी चीज़ें जो हम देखें, जो प्रतिबद्धता थी पार्टी की, तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर में हटाना और अब राम लला का वहाँ पर प्रतिष्ठित होना, तो दोनों चीज़ें जो है बड़ी चीज़ें थी। और अब ये दूसरी बड़ी चीज़ जो है बाईस जनवरी को हम देखने जा रहे हैं, विकास भी इससे जुड़ा है, कहीं ना कहीं विकास जुड़ा है। आज जब हम बात कर रहे हैं तो वंदे भारत की ट्रेन भी आज फ्लैग ऑफ होगी, जम्मू कश्मीर में, उधमपुर कठुआ में भी होगी, और उसके अलावा बहुत सारी अयोध्या में, उत्तर प्रदेश में, पूरे देश में विकास जो इससे उपजेगा और जिस पर काम होगा उसकी भी हमें बातचीत थोड़ी करनी चाहिए। तो जो सबका साथ सबका विकास की बात हो रही है वो मुझे लगता है कि यहाँ सही में प्रतिलक्षित है। आप जो कह रहे हैं कि सरकार क्या इसको आगे बढ़ाएगी, मुझे लगता है कि ये सभी को इसमें, और यहाँ पर मैं खुल के बोलना चाहूँगी कि सभी को इसमें ये जो आस्था का विषय है जो बहुत सारे लोगों के लिए है, उसमें कहीं ना कहीं आगे बढ़ना चाहिए और अपनी, क्योंकि भावनाओं और आस्थाओं का विषय है तो उसको लेकर आगे बढ़ना चाहिए। इसमें जो राजनीति की आप बात कर रहे हैं कि क्या एक सरकार या उसके मंत्री आगे बढ़ रहे हैं, क्या दूसरे लोग इसमें आगे, क्योंकि राहुल ने भी बहुत सारे पार्टियों के बयान भी आगे किए हैं। मुझे लगता है कि जैसे सोनिया जी ने कहा कि जाएंगी, तो अगर इस तरह से सब लोग इसमें अपनी कहीं ना कहीं अपनी आस्था को या अपने इवन मैं कहूँगी पार्टियों को इसमें अपनी जगह बनानी चाहिए और वो बनाने शायद की कोशिश भी करें, जो ना कर रहे हो ये उनको सोचना पड़ेगा और अंतर इंट्रोस्पेक्शन करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि इसको इस तरह से एक होलिस्टिक अप्रोच देकर आगे बढ़ना सही रहेगा। हम भारत में अगर बात कर रहे हैं, भारतीय राजनीति की बात कर रहे हैं, हम इसको सिर्फ और सिर्फ बीजेपी की राजनीति नहीं कह सकते हैं। इसमें मुझे लगता है सबका, सबके अपने अपने लक्ष्य जुड़े हुए हैं, तो इस तरह से हमें इसको देखने की ज़रूरत है और मैं इसको विकास से ही जोड़ूंगी। अगर आप बात कर रहे हैं कि मंत्री, चाहे वो स्मृति ईरानी हो या कोई और मंत्री, अगर अपने संसदीय क्षेत्र के लोगों को ले जाता है तो क्या उस संसदीय क्षेत्र के लोगों को यह अधिकार नहीं है कि वो देख पाए अयोध्या में जाकर और रामलला के दर्शन कर पाए? मुझे लगता है कि इसको आइसोलेटेड करके हमें देखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और हम सबको यहाँ पर कहीं ना कहीं एक भाव लेकर आ, सोचना पड़ेगा। ये राजनीतिक दृष्टि से भी सही रहेगा और ये भावना और आस्था की दृष्टि से भी सही रहेगा।
आप कह रही हैं भावना और आस्था की दृष्टि से भी ये सही रहेगा। प्रेम सर, मैं आपसे पूछना चाह रहा था, जो जिन तमाम सवालों की हमने बात की अब तक, थोड़ा बहुत ये भी विरोध देखने को मिला और खासतौर पर अगर सीपीआई के बयान का हवाला दूं जिन्होंने कहा कि इवेंट राजनीतिक नहीं है, आप कुछ लोगों को बुलाएंगे कुछ को नहीं बुलाएंगे। शिवसेना के मसले पर जो हमारे पास बयान आए और जैसे राहुल जी ने भी कहा कि बुलाना चाहिए था, कंट्रीब्यूशन देखा जा रहा है कि किस राजनीतिक दल का कितना कंट्रीब्यूशन है। क्या ये मुद्दा जिस तरीके से राजनीति का हिस्सा बन रहा है और खासतौर पर निमंत्रण के बाद से, मैं उस निमंत्रण का इसलिए जिक्र कर रहा हूं क्योंकि तमाम बयान उसको मिलने या ना मिलने पर आए हैं, क्या आपको लग रहा है कि निमंत्रण के पीछे भी कोई राजनीति हुई है?
उत्कर्ष जी, निमंत्रण एक तरह का सिलेक्शन होता है। व्यक्तिगत उत्सव में भी जब हम किन्हीं लोगों को बुलाते हैं तो बहुत सारे लोग छूट जाते हैं या छोड़ देते हैं, क्योंकि हमारे आयोजन करने की अपनी कुछ क्षमताएं होती हैं उसके हिसाब से। लेकिन जब कोई सार्वजनिक उत्सव होता है, धार्मिक होता है, तो उसके निमंत्रण में जो धर्म के आधार पर कुछ क्राइटेरिया बनने चाहिए वो होने चाहिए। लेकिन जब वो राजनीतिक हो जाता है तो निमंत्रण फिर एक अलग स्वरूप ले लेता है। तो यही कारण है कि अब जैसे हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं झारखंड के, उनका कहना है कि भाई अभी तक हमें निमंत्रण नहीं मिला है, हम तो आर्क बिशप से भी मिलने जाते हैं, हम मुसलमानों की भी दरगाह में जाते हैं और हम हिंदू धर्म के इस आयोजन में क्यों नहीं जाएंगे, तो हम सब में जाते हैं तो हमें मिलना चाहिए, ये उनका रुख है। इसी तरीके से डिफरेंट लोगों का डिफरेंट है, लेकिन निमंत्रण देने की भी अपनी सीमा होगी। अब उसमें क्राइटेरिया जब नहीं बन पाता है उचित तरीके से, या फिर मान लीजिए आडवाणी जी और जोशी जी वाला ही प्रकरण आता है, जिनको निमंत्रण तो दिया जाता है लेकिन फिर कह दिया जाता है कि आपकी उम्र जो है आने लायक नहीं है, आप ना आए। तो ऐस इसको ये भी एक किस्म की बात होती है, इसमें भी एक राजनीति होती है। तो निमंत्रण में राजनीति तो है और हो गई है, चूँकि धार्मिक ही नहीं है, राजनीतिक मकसद भी इसमें जुड़ा हुआ है। और राजनीतिक मकसद क्यों जुड़ा हुआ है ये आयोजन के पूरी पूरे तरीके से भी स्पष्ट है।
अब जो राम तीर्थ के ट्रस्ट के प्रमुख हैं चंपत राय जी, नरेंद्र मोदी जी को भगवान विष्णु का अवतार बता देते हैं। भाई जाहिर है कि वो कृतज्ञता का ज्ञापन कर रहे हैं, ट्रस्ट का प्रमुख बनाया गया। इसी तरीके से अब जो तिथि तय की गई, ये तिथि रामनवमी श्रेष्ठ होती, ऐसा कई शंकराचार्य ने भी कहा है, कई आचार्यों ने भी कहा है कि रामनवमी के दिन होना चाहिए था। ये तिथि कौन सी तिथि है? और साथ साथ इसका इसका चुनाव से भी संबंध है कि अगर आज देखिए 2023 का अंत हो रहा है, 31 दिसंबर है, आज से ठीक 23 दिन बाद बाईस दिसंबर बाईस जनवरी को होना है प्राण प्रतिष्ठा समारोह। तो ये 22 जनवरी का ऐसा क्या महात्म्य है, ऐसी क्या प्रतिष्ठा है 22 जनवरी को कि इसी दिन राम लला की मूर्ति का की प्राण प्रतिष्ठा हो। तो इसको जस्टिफाई किया नहीं जा सका है, जबकि रामनवमी तो स्वयं में जस्टिफाइड है। तो इसका चूँकि चुनाव आने वाले हैं, चुनाव अगर थोड़ा डिले करेंगे तो आचार संहिता लग जाएगी, तब हम इसका भव्यता से हम लाभ नहीं ले पाएंगे। तो ये राजनीतिक मंशा इसमें छिपी हुई है। इसके अलावा इसके आयोजनों में संसदीय क्षेत्र के आधार पर, विधानसभा क्षेत्र के आधार पर सारी योजनाएं बन रही हैं। ये तो धर्म नहीं कहता, ये तो विशुद्ध रूप से राजनीति है। तो राजनीति जहां होगी तो निमंत्रण में भी वो पार्शियलिटी दिखेगी। जी
आप कह रहे हैं कि वो जो तमाम चीज़ें हैं उसके पीछे एक मंशा है। चूंकि इस वक्त हमारा जो शो है वो लाइव है, तो अपने जो तमाम दर्शक हैं वो हमको देख रहे हैं, उनसे भी एक बात कही जा सकती है कि अगर आपको लगता है कि इस पूरी Ram Mandir की राजनीति से जुड़ा आपके मन में कोई सवाल है, सुझाव है या कमेंट है, तो वो भी इस शो को देखने वाले हमारे तमाम जो दर्शक हैं वो लिखे। हम कोशिश करेंगे कि जो वाजिब सवाल हों, जो सुलझे हुए कमेंट हों और ऐसे विचार हों जो कि हिस्सा बन सकते हैं, आपकी राय भी हमारे लिए उतनी महत्वपूर्ण है, उन्हें भी हम इस शो में आपके नाम को लेते हुए उसको भी हम शामिल करें। राहुल जी, आपको जोड़ना।
देखिए, ये 22 जनवरी की बात हो रही है, ये ऐसा ही नहीं है कि ऐसे ही चुन लिया गया है।
हाँ,
ये दिन जो है वो विष्णु भगवान को समर्पित है और एक ख़ास दिन होता है विष्णु भगवान के लिए। तो ऐसा नहीं कि 22 जनवरी का कोई महत्व हिंदू माइथोलॉजी में नहीं है। अब ये तो देख के ही इस तरह के जो दिन है वो चुने जाते हैं। बात जहाँ तक राजनीति की है उस पर मैं कह चुका हूँ, मैंने ये भी कहा था कि 1988 में किस तरह से राजीव गांधी ने अपना पूरा कैंपेन जो है वो तिरुवायूर टेम्पल से शुरू किया था। तो ऐसा नहीं है कि राजनेताओं ने जो धर्म है उसका इस्तेमाल नहीं किया है, उसका फ़ायदा नहीं उठाया है। अगर कोई ऐसा ओकेजन आता तो हमेशा ये भारतीय राजनीति में रहा।
आप जिस जहां पर आपने अपना कमेंट खत्म किया है, मेरे जैसे पत्रकार के लिए मुझे लगता है वो एक इशारा भी है, और वो इशारा समीर जी से पूछ लेते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी राजनीति को आप बेहतर तौर पर समझते हैं। जहां राहुल जी भी कह रहे हैं कि ऐसा नहीं कि इन तरीके के अवसरों का लाभ नहीं लिया गया। कई लोग कह रहे हैं कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काशी विश्वनाथ को अपने संसदीय क्षेत्र के तौर पर चुना, अब अयोध्या एक मैसेज हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री क्या वहां से लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं, कई सारी अटकलें कयास ये भी है, लेकिन अयोध्या एक मॉडल के तौर पर लोकसभा चुनावों में अब क्या साफ साफ दिखने वाला है? क्या वैसी कोई रणनीतिक तैयारी भी है पार्टी के अंदर, खासतौर पर भाजपा के भीतर?
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी इसका पूरा राजनीतिक लाभ लेने की तैयारी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए, Ram Mandir का निर्माण कोई केंद्र सरकार तो करा नहीं रही है। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट जो है इसका निर्माण कर रहा है। जनता से डोनेशन लिया, लोगों ने दिल खोल कर डोनेशन दिया और डोनेशन से मंदिर का निर्माण हो रहा है। सरकार इसके अंदर कोई बड़ी भूमिका निर्माण में नहीं निभा रही है, लेकिन यह तय है कि संगठन की दृष्टि से भारतीय जनता पार्टी इसका राजनीतिक लाभ लेने से पीछे नहीं हटेगी और मुझे लगता है कि लेना भी चाहिए। जिस पार्टी के एजेंट जन्म के समय से राम जन्मभूमि का एक मुद्दा रहा 1980 से लेकर, उसके पहले भी जब जनसंघ था तब भी वो उनके लिए एक मुद्दा रहा था, तो मुझे लग रहा है जिस भारतीय जनता पार्टी ने इस राम जन्मभूमि आंदोलन में बड़ी भूमिका निभाई, उसके स्वयंसेवकों ने बड़ी भूमिका निभाई, संघ ने बड़ी भूमिका निभाई और भारतीय जनता पार्टी ने तो अपनी चार राज्य सरकार को कुर्बान किया था इसके लिए। उत्तर प्रदेश की सरकार चली गई थी जब बाबरी मस्जिद का ध्वंस हुआ था, तो उत्तर प्रदेश की सरकार गई थी, मध्य प्रदेश की गई थी, राजस्थान की और हिमाचल की सरकार बर्खास्त हो गई थी। तो भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सरकारें भी दांव पर लगाई थी इस आंदोलन के लिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ राजनीति अब नहीं हो रही है, राजनीति तो पहले भी होती थी। जब मंदिर का निर्माण नहीं हुआ था, जब बाबरी मस्जिद का विवाद चल रहा था, उस समय भी दो पक्ष बराबर बटे हुए थे। एक Ram Mandir का वहाँ निर्माण चाह रहे थे, एक उसका निर्माण नहीं चाहता था। तो राजनीति तो कांग्रेस ने भी की है, समाजवादी पार्टी ने भी उसको लेकी और भारतीय जनता पार्टी ने भी की, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन चूंकि अयोध्या का मामला है, हिंदुओं की आस्था से जुड़ा मामला है, सौ करोड़ से ज़्यादा हिंदुओं के धार्मिक भावनाओं का मामला है, तो मुझे लग रहा है कि अब ये पूरे देश का मामला बनते जा रहा है। अयोध्या का जो निर्माण Ram Mandir का बाईस जनवरी को प्रधानमंत्री प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, उसके बाद से निश्चय रूप से लोकसभा चुनाव तक राममय और मोदीमय उत्तर भारत पूरा होने वाला है। और सिर्फ उत्तर भारत नहीं, दक्षिण भारत को भी अयोध्या को ले जाने की तैयारी। अभी अमित शाह बंगाल के दौरे पे दो दिन के लिए दौरे पे गए थे जेपी नड्डा के साथ, अभी एक दिन पहले तेलंगाना के दौरे पे थे। दोनों जगह अमित शाह ने यह बहुत स्पष्ट कहा है कि Ram Mandir बाईस जनवरी के बनने के बाद दोनों जगह के भारतीय जनता पार्टी के संगठन ये सुनिश्चित करे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को Ram Mandir के अयोध्या के दर्शन कराने की, लाने की व्यवस्था करें। बंगाल में तो दो करोड़ लोगों का टारगेट दिया है अमित शाह ने कि दो करोड़ लोगों को आपको लेकर आना है। और पार्टी ये भी तय कर रही है कि जो दस करोड़ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता है, दस करोड़ की जो संख्या है, उन दस करोड़ लोगों को सौ करोड़ लोगों तक पहुंचना है और Ram Mandir का फोटो भी देना है और अयोध्या का प्रसाद भी डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो इसमें कोई दो राय नहीं कि भारतीय जनता पार्टी इसका राजनीतिक लाभ लेना चाहेगी और लेना भी चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि जिस पार्टी ने जिस मंदिर आंदोलन के लिए इतना संघर्ष किया, इतने लंबे समय तक उसने इस राजनीति की है, तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे लगता है। रही बात प्रधानमंत्री मोदी के इसमें, तो देखिए प्रधानमंत्री मोदी का अगर मैं जिक्र करूँ तो सिर्फ Ram Mandir एक मुद्दा नहीं है कि जिसके आधार पर प्रधानमंत्री मोदी को वोट मिलने वाले हैं। अगर विपक्ष ये कहता है कि प्रधानमंत्री मोदी या भारतीय जनता पार्टी इसका राजनीतिकरण कर रही है, उसका राजनीतिक लाभ लेगी, तो 2019 में क्या इसका राजनीतिक लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिला था? 2014 में सरकार आई, 2019 में उससे ज़्यादा सीटों के साथ आई। वो प्रधानमंत्री मोदी का जो डिलीवर करने की क्षमता थी, जो लोकप्रियता थी, जिस हिसाब से प्रधानमंत्री मोदी ने पाँच साल शासन चलाया, मुझे लग रहा है उसी के कारण जनता ने उन्हें उससे ज़्यादा सीटें दी है। तो प्रधानमंत्री मोदी का जो 2024 का मैंडेट है वो सिर्फ राम जन्मभूमि के कारण या Ram Mandir निर्माण के कारण या Ram Mandir प्राण प्रतिष्ठा के कारण नहीं मिलने वाला है। प्रधानमंत्री मोदी का 10 साल का जो काम है उसकी एक बड़ी भूमिका उसके अंदर होने वाली है। तो सिर्फ विपक्ष का यह कहना है कि Ram Mandir भारतीय जनता पार्टी इसका राजनीतिक लाभ लेना चाह रही है, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को राम का जो लाभ मिलेगा उसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी ने जो विकास का कार्य किया, प्रधानमंत्री मोदी का जो कंट्रीब्यूशन है दस साल का, उसका भी लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाला है, वो बड़ा भूमिका निभाने वाला है। मंदिर का तो एक वर्ग मिलेगा ही, लेकिन पूरे देश के अंदर जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि मेरे लिए चार जातियां हैं, महिला है, युवा है, गरीब है और किसान है, तो चारों वर्ग के लिए प्रधानमंत्री ने किया है, डिलीवर किया है, तो चारों वर्ग प्रधानमंत्री मोदी को वोट करेंगे और समाज का हर वर्ग प्रधानमंत्री मोदी के साथ जुड़ा हुआ है। तो मुझे लग रहा है सिर्फ ये कह देना कि चुनाव के पहले Ram Mandir का प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, प्रधानमंत्री मोदी या भारतीय जनता पार्टी उसका राजनीतिक लाभ लेकर और उसके दम पर चुनाव जीतेंगे, यह ठीक नहीं है। क्योंकि मोदी ने तो अब सांसदों की बैठक में भी कहा था कि मोदी और मंदिर पर पूरा निर्भर नहीं रहना है आपको, आपको जो पाँच दस साल काम किया है केंद्र सरकार ने और जहाँ राज्य सरकारों ने काम किया है वो जनता तक लेके जाना और उसी आधार पर वोट मांगना है। तो मुझे लग रहा है कि Ram Mandir एक मुद्दा हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के लिए, इसमें कोई दायरा नहीं, लेकिन सिर्फ Ram Mandir के नाम पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी या चुनाव लड़ेगी यह ठीक सही नहीं है। भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर, प्रधानमंत्री मोदी के काम पर चुनाव लड़ेगी। हाँ, उसमें Ram Mandir का मुद्दा एक एडिशनल एडवांटेज भारतीय जनता पार्टी को देगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
आप हाँ,
एक छोटी सी बात यहाँ जोड़ना चाहूंगी, क्योंकि जब बात समीर जी ये कर रहे हैं तो अभी हाल में ही हमने देखा क्रिसमस के मौके पर जो आउटरीच की बात हो रही है और इसमें क्रिश्चियन समुदाय सामने आया, उसके टॉप लीडर जिससे प्रधानमंत्री मोदी जी मिले, तो सब तरफ से जो मुझे लगता है कि जहाँ जहाँ गैप्स है, जहाँ आउटरीच बढ़ाना चाहिए, मिलना चाहिए, तो दूसरे धर्म के भी लोगों से, और केरल की भी बात यहाँ हो रही है, तो वो भी एक हुआ जिसमें खुलकर आए लोग और बात की उन्होंने।
जो आप बोल रहे हैं सामंजस्य की बात, जयदीप जी, मैं आपसे जो सवाल करना चाह रहा था, और उससे पहले मुझे लगता है कि आज तो एक ही भाव का कमेंट है जो हर राम भक्त का होगा, और वो कमेंट हमारे पास भी आए हैं, आशीष शर्मा है, सुमित शर्मा है, समीर है, कमेंट एक ही जय श्री राम लिखा है। तो मुझे लगा कि ये उद्घोष या ये वाली बात कहकर फिर मैं आपसे सवाल करूं। दो बातें जो समीर जी कह रहे हैं, एक Ram Mandir और उसकी प्राण प्रतिष्ठा एक ऐसा मुद्दा होता जा रहा है जिसका विरोध के लिए भी विरोध करना थोड़ा सा विपक्षी पार्टियों के लिए मुश्किल हो रहा है, और इसलिए वो एक सेफ एंगल जिसे हम कहते हैं कि एक कि निमंत्रण बुलाया नहीं बुलाया, और दूसरा जो बात होती है कि उस पूरे Ram Mandir आंदोलन से जुड़े जो बड़े नेता रहे, भाजपा उनको खुद नहीं बुला रही ताकि वो ये साबित कर सके कि इसका पॉलिटिकल माइलेज लिया जा रहा है। क्या विरोध के लिए सिर्फ इतना स्पेस बचा है? और दूसरा जिसका इशारा समीर जी ने भी किया, क्या भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे को सिर्फ और सिर्फ मंदिर या धर्म तक सीमित ना रख के आज जो हो रहा है, तीस तारीख को जो हो रहा है कि वहां पर एयरपोर्ट भी दिखेगा, वहां पर रेलवे स्टेशन भी दिखेगा, तो इमोशन जिसे कहते हैं भाव प्लस विकास, जिसमें आप वो राम पथ दिखा सकें, वो जन्मभूमि पथ दिखा सकें, वो भक्ति पथ दिखा सकते हैं, वो एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन भी दिखाएं कि विकास का मॉडल और धर्म और इसका जो जिसे हम कहते हैं कॉम्बिनेशन या एक चुनावी तड़का जो है, क्या ये बहुत बम्पर फायदा भारतीय जनता पार्टी इसमें देख रही है?
बहुत अहम सवाल आपने पूछा है उत्कर्ष। देखिए, Ram Mandir और राम को लेकर राजनीति होती रही है, लेकिन इसमें से हम अगर राजनीति वाला पक्ष हटा दें तो वो तो Hindustan की जो एक अरब से ज़्यादा जनता है, राम उनकी आस्था का प्रतीक है और वो राजनीति से परे हैं। हम हमारे देश की नहीं पूरे दुनिया की राजनीति को गौर से देखें तो जो वोटिंग होती है किसी भी व्यक्ति जहाँ पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म है डेमोक्रेसी का या पार्टी को लेकर भी, भावनाओं के आधार पर कभी कभी वोट होता है, ज्वार होता है कि जैसे इंदिरा गांधी की हत्या हो गई तो 400 सीटों के पार कांग्रेस चली गई, या केवल विकास के आधार पर होता है कि भाई आपने डेवलपमेंट नहीं किया तो वो होता है, लेकिन उसके पीछे भी भाव ही होता है। कोई पार्टी अगर भावनाओं और विकास के संतुलन के साथ जनता के मानस तक पहुंचने का प्रयत्न करती है तो ये सबसे सुंदर मिश्रण होता है। केवल आप बात करोगे, भावनाओं का दोहन करने के प्रयत्न करते रहोगे लेकिन डिलीवर कुछ नहीं करोगे तो जनता आपको एक समय वोट दे देगी लेकिन अगले समय नकार देगी। मैं कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने एजेंडे के साथ साथ दोनों का सम्मिश्रण करने का लगातार जबरदस्त प्रयत्न किया है। अगर Ram Mandir बनाया है तो अयोध्या का विकास करके वहां पर अच्छा रेलवे स्टेशन देने की, रोजगार पैदा करने की, एयरपोर्ट देने की भी व्यवस्था की है। और जो समीर जी कह रहे थे उससे मैं सहमत हूं कि आप इसको राजनीतिक लाभ के लिए दोहन तब कह सकते हैं जब किसी ने इसको कभी अपनाया ही ना हो और अचानक उसमें वोट बैंक दिखाई दिया और अचानक ही उसको एजेंडा बना लिया हो। जिस पार्टी ने लगातार कई दशकों तक इसको अपना एजेंडा बनाया, उसके इर्द गिर्द आंदोलन किया अपनी राज्य की, तो आज अगर वो उसको राजनीतिक लाभ के लिए भुना रही है तो वो तो सीना चौड़ा करके भुना रही है। वो तो कह ही रही है कि इस मुद्दे को हमने उठाया, इसको हमने, इस पूरे मामले में तकनीकी पहलू तो ये है कि ये कोर्ट का आदेश है। जैसा समीर जी कह रहे थे कि Ram Mandir का एक ट्रस्ट है, उस ट्रस्ट के द्वारा इस मंदिर का निर्माण किया जा रहा है, ये दोनों तकनीकी पहलू हैं। लेकिन सब जानते हैं कि इसके पीछे पार्टी और विचारधारा के स्तर पर कौन खड़ा है। और आप जो कह रहे हैं कि इसका विरोध करना मुश्किल है, वो इसलिए कि राम का, भाई जब आपके पास सरकार थी, कोर्ट में मामला था, आपने उस तरह की दलीलें दी नहीं, लेकिन आज आप क्या राम के विरोध में जा सकते हो? आप भाजपा के विरोध में जा सकते हो, लेकिन क्या राम के विरोध में जाने की हिमाकत कोई कर सकता है? अलामा इकबाल जो खुद, जिनका तराना हम गाते हैं और जिनको लेकर बाद में विवाद रहे और पाकिस्तान चले गए, लेकिन उन्होंने भी कहा था ना कि है राम के वजूद पर Hindustan को नाज, अहले नज़र समझते हैं इसको इमाम हिंद। तो ये कोई चाह कर भी इस तरीके से उसका विरोध नहीं कर सकता, क्योंकि राम का जो वजूद है वो Hindustan के मानस में बैठा हुआ है और तमाम सांस्कृतिक आक्रमणों के बावजूद अगर उसको कोई हिला नहीं पाया तो उसकी मजबूती तो जग जाहिर है। और अगर इतिहास की कुछ करवटों को लगभग सदियां हो गई, अब तो 500-600 साल की बात है, इस तरीके से भुनाकर व्यवस्थित करने की और मानस में आप देखिए अयोध्या में ही एक गांव है सूर्यवंशी राजपूतों का, जहां पर तब से 500 सालों से लोगों ने तीन संकल्प ले लिए थे। उन्होंने जूते चप्पल नहीं पहने पैरों में, सिर पर पगड़ी नहीं धारी और छाता नहीं लिया। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि जब वो उस वक्त हार गए थे युद्ध में और जिसकी वजह से उस वक्त के तत्कालीन मंदिर का ध्वंस हुआ, तो उसका संकल्प था, तो आज वो वापस जूता चप्पल था। ये आस्थाएं हैं ना, ये गहरी पैठी हुई आस्थाएं हैं जिनको सतह पर होने वाले सत्ता परिवर्तनों से या फिर उपनिवेशवाद से भी फर्क नहीं पड़ा है। तो इसकी गहराई को जो समझेगा वही समझेगा कि हो क्या रहा है, और इसके निमंत्रण को स्वीकारना ठुकराना ये सब राजनीति है। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा, हम सब लोग पत्रकार हैं, यहाँ पत्रकारों का ही शो है खबरों के खिलाड़ी। इस मुद्दे को लेकर राजनीति हर दल ने की है अपने अपने पक्ष में। जैसा राहुल जी ने बहुत अच्छे से याद दिलाया, ताले किसने खुलवाए थे? राजीव गांधी ने खुलवाए थे ना।
जब उनको लगा कि इसकी वजह से मुस्लिम वोट बैंक छिटक रहा है तो एकदम से दूसरा पाला बदल लिया कांग्रेस ने। तो किसी ने अपने दूसरे पक्ष को खुश करने के लिए इस मुद्दे को अपनाया, किसी ने अपने सधे हुए वोट बैंक को बड़ा करने के लिए इसको अपनाया। लेकिन Ram Mandir को लेकर राजनीति बहुत हुई है, लेकिन राजनीति की आड़ में ही सही अगर करोड़ों लोगों की आस्थाएं प्रवाहित होकर उस मुकाम तक पहुंच रही है जहां वो उसको देखना चाहते थे, तो वो पहुंच रही हैं। अगर इसको कोई भुना रहा है तो ये उसकी राजनीतिक समझ है। कोई समझता है कि इसको नहीं भुनाया जाना चाहिए तो वो आज की राजनीति को नहीं समझता है।
और जहां आपने कहा, क्योंकि विस्तार से हम सबने अपनी अपनी बातें रखी है इस चर्चा के, मैं जो कहूँ सेकेंड राउंड होगा, जहां मैं एक क्विक क्वेश्चन करना चाहूँगा, क्योंकि उसके बाद हम इस चर्चा को एक विराम दें उससे पहले। अब जो तस्वीरें आ रही हैं वो तस्वीरों में वो रोड शो दिखाई दे रहा है, और प्रेम जी ये सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा खासतौर पर, जैसा आपने कहा था कि अब अवसर के तौर पर प्राण प्रतिष्ठा को देखा जा रहा है, अगर उस अवसर की बात कर लें, रोड शो है, वहां पर उसके बाद उद्घाटन हो रहा है, फिर जनसभा को भी संबोधन होना है, तो मैसेज तो जाएगा। अब जो दूसरा खेमा है, क्योंकि आप उस स्तर की भी राजनीति को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं, अब क्या विकल्प है रणनीतिक तौर पर? क्या राम का विरोध और राम का विरोध जैसा जयदीप जी ने भी कहा कि वो बहुत आसान नहीं होगा, तो प्रतीकों का विरोध तो नहीं हो सकता, तो फिर इस मुद्दे को जब भारतीय जनता पार्टी खूब उठाएगी, जिस रणनीति का जिक्र समीर जी ने किया, विपक्षी पार्टियां उसका काउंटर स्ट्रेटेजी उनके पास क्या आपको दिखाई देती है?
मूल बात तो उत्कर्ष जी यही है कि यहाँ श्री राम का विरोध बोल करके प्रश्न खुद खड़ा किया जाता है कि श्री राम का विरोध कर रहे हैं लोग, श्री राम का सपोर्ट कौन कर रहा है? जो मंदिर निर्माण कर रहे हैं वो क्या श्री राम का सपोर्ट कर रहे हैं, समर्थन कर रहे हैं? ये ये भी एक प्रश्न है। जब आप राजनीतिक फायदे के लिए ही ऐसा कर रहे हैं और डंके की चोट पर कर रहे हैं और अब सीना चौड़ा करके कर रहे हैं, तो फिर श्री राम के लिए आप कहाँ काम कर रहे हैं? आप तो अपने लिए काम कर रहे हैं। तो श्री राम का के साथ खड़े हैं वो लोग जो इस आयोजन से जुड़े हैं, ये मैं खारिज करता हूँ, है ना, ये बात नहीं है। दूसरी बात है कि ये बात कहना कि रैशनलाइज कर देना कि सारे लोगों ने पहले कभी न कभी इस्तेमाल किया है और इसलिए अभी जो हो रहा है वो भी अवश्यंभावी है और जायज़ है, इस ये इसलिए सही नहीं है रैशनलाइज करना। देखिए, एक प्रत्याशी भी चुनाव लड़ने जाता है तो पूजा करके जाता है, एक व्यक्ति जो है अपनी आस्था के हिसाब से पूजा या इबादत जो करके जाता है, तो ये एक हमारी परंपरा का भी हिस्सा रहा है। इसको हम राजनीतिकरण करना तो नहीं बोलते ना, क्योंकि वो परंपरा होती है। लेकिन चिंता का विषय ये है कि राजनीति ने धर्म को अपने हाथ से, अपने हिसाब से, मनचाहे तरीके से हाँकना शुरू कर दिया है। धर्म का इस तरीके से इस्तेमाल, ये चिंता का विषय है। ये राजनीति कोई कर रहा है, राजनीतिक फायदा लेगा, ये तो उसका स्वभाव है, राजनीति का अपना स्वभाव है, नेताओं का अपना स्वभाव, वो करेगा। लेकिन यही स्वभाव अगर धर्म को अपने वश में कर ले तो ये सब, सभी धर्म के प्रति आस्था रखने वालों के लिए चिंता का सबब होता है, यही मैं ध्यान दिलाना चाहता हूँ।
ठीक है, और आप जब कहते हो तो राहुल जी उस पर अपना एक विचार रखना चाहते हैं, वो काउंटर है या उसमें एड ऑन है? राहुल जी।
देखिए, ये भारत में ही हो सकता है कि आप हिंदू धर्म के बारे में कुछ कहकर फिर भी राजनीति में रह सकते हैं। वेस्टर्न वर्ल्ड में कौन सी ऐसी डेमोक्रेसी है जो वेटिकन के खिलाफ या क्रिश्चियनिटी के खिलाफ बात कह के राजनीति में रह सकती है? यमन में या फिर अफगानिस्तान में या पाकिस्तान में या सऊदी अरेबिया में या तुर्की में कौन से ऐसे राजनेता हैं जो कि मुस्लिम समुदाय के बारे में या मुस्लिम धर्म के बारे में बात करके राजनीति में रह सकते हैं? ये हमारे देश की बड़ी बात है कि हिंदू धर्म इतना टॉलरेंट है कि वो ये सब करने देता है, आपको मान जाता है। लेकिन अगर इस देश में मुझे लगता है कि राजनीति करनी है तो वो जो राजनीति है वो एक धर्म के को दूसरे धर्म के खिलाफ खड़ा करके नहीं की जा सकती, जो कि कांग्रेस और बहुत सारे दल करते हैं।
ठीक है, आप प्रेम जी से जोड़ा। हाँ
जब कभी भी हिंदू धर्म और हिंदुत्व इसकी बात होती है तो हम वसुधैव कुटुंबकम और इसको पूरे ग्लोबलाइज करते हैं और हिंदू धर्म की जो व्याख्या देते हैं वो दूसरे धर्म से बिल्कुल अलग होता है। और यही इसकी महानता है कि हम हर जीव को आत्मा समझ करके व्यवहार करते हैं। तो चूँकि इसका स्वरूप उस रूप में है, तो हम ये बताने के लिए, हिंदू धर्म की महानता बताने के लिए हम ये कहें कि दूसरे धर्म में आप ऐसा नहीं कह सकते, देखो तुम यहाँ बोल रहे हो हमारे खिलाफ में, हम, अरे ये किसी ने हमें आज़ादी थोड़े दी है, राहुल जी ने हमें थोड़े आज़ादी दी है कि हम अपने धर्म की आलोचना करें, अपने व्यवहार की आलोचना करें, वरना यहाँ बौद्ध धर्म पैदा नहीं होता, जैन धर्म पैदा नहीं होता, सिख धर्म पैदा नहीं होता। ये हमारे धर्म के यहाँ के, ये बल्कि धर्म से भी बड़ी चीज़ है, ऐसा हम कहते हैं किसी दूसरे धर्म के मुकाबले। लेकिन आमतौर पर यह बताने के लिए कि दूसरे धर्म में इजाज़त नहीं होती है और देखो हमारे धर्म में बोलने की इजाज़त है, ये लोग आ, मतलब धर्म विद्रोही हैं। ये प्रवृत्ति जो डेवलप हुई है ये हिंदू धर्म के स्वाभाविक सहिष्णुता के खिलाफ है। और राहुल जी जो बोल रहे हैं उसी लिए मैं प्रतिकार कर रहा हूँ।
ठीक है, राकेश जी, एक सवाल मैं आपसे करना चाहता जिसका जिक्र आ, मतलब इस चर्चा में भी आया है कि Ram Mandir का निर्माण ट्रस्ट के जरिए हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने उसको लेकर आदेश दिया, लेकिन वो जो पूरा का पूरा महोत्सव या इवेंट दिखाई दे रहा है जिस पर विपक्षी पार्टियों का बहुत सवाल है, आप चेहरे देखिए, मतलब उसमें जो जानकारियां सामने हैं कि गर्भगृह में अगर पांच लोग होंगे तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल होंगे, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे, सरसंघ चालक होंगे और उसके बाद वो मुख्य पुजारी होंगे जो तमाम विधियां कराएंगे। तो फिर ये स्टेक सुप्रीम कोर्ट के आदेश या ये लोग ऐसे लोगों का चुनाव और विपक्ष का पूरा का पूरा जो आधार है उस विरोध का वो ये है कि जब एक चीज न्यायालय के आदेश से हो रही हो, एक ऐसा ट्रस्ट जिसमें इस देश का हर एक व्यक्ति चंदा दे रहा है, और शिवसेना तो कहती भी है कि बतौर पार्टी हम इकलौती पार्टी है जिन्होंने Ram Mandir के लिए सार्वजनिक तौर पर चंदा दिया, व्यक्तिगत चंदा कई लोगों ने दिया होगा लेकिन राजनीतिक दल की ओर से पैसा हमने दिया, लेकिन फिर हमारा स्टेक नहीं और स्टेक आप सब एक को दे रहे हैं।
एक तो उत्सव की हम बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम अवसर की भी बात कर रहे हैं। तो जैसा कि अभी सब लोगों ने कहीं ना कहीं इस बात को सामने सभी ने लाया है और बार-बार मैं इस बात पर आऊँगी कि इसको सिर्फ धर्म से जोड़ देना सही नहीं है, धारणा की बात होनी चाहिए, संस्कार की बात होनी चाहिए और बात विकास की भी होनी चाहिए आज के दिन खासकर। आज हम 30 दिसंबर में ये बात कर रहे हैं और एयरपोर्ट की बात कर रहे हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं जो भी चीज़ें हो रही हैं वो उसको ध्यान में रखते हुए भी हो रही हैं।
हम्म।
और हम कैसे सभी इस बात की बात कर रहे हैं कि ये जो पार्टी है जिसकी राजनीति ही चलती है, और मैं फिर कहूँगी कि सिर्फ हिंदू धर्म नहीं, धारणा पर भी जो बहुत व्यापक स्वरूप है कहीं ना कहीं, और हमको इसको नैरो करके नहीं देखना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे विश्लेषक इस पर बहुत अच्छे विषय पर बहुत अच्छे तरह से बातें पहले कर चुके हैं और हम सुन चुके हैं। तो आप जो ये बात कह रहे हैं कि ये क्या सिर्फ पांच लोग ही इस तरह से रहने चाहिए, ये कहीं ना कहीं हम सब जानते हैं कि इस पे पार्टी का अपना, और बाबी जैसे जयदीप जी कह भी रहे थे, जो पूरा इतिहास रहा है, जिस तरह के सैक्रिफाइस हुए, जिस तरह का काम हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये हमें देखना पड़ेगा कि किन लोगों को अपना स्टेक ज़्यादा नज़र आता है और जो आ रहा है। तो मुझे लगता है कि उसको हम फिर भी नैरो करके इस, इस चीज़ से ना देखें जो आप पांच नाम ले रहे हैं कि कौन से नाम वहाँ रहेंगे। आप बहुत सारे
नहीं, मैं नहीं, ये विपक्ष लगातार कह रहा है कि यही चुनाव तो हो रहा है और ये तो ये ये तस्वीर फिर लोगों के बीच जाएगी।
नहीं, बट सब लोगों को भी इसमें वो शामिल किया जा रहा है, सब लोगों को बुलाया भी जा रहा है। कुछ लोगों को जैसा कि प्रेम जी कह रहे थे सेलेक्टिव है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी आ रहे हैं जो पार्टी के नहीं हैं और भी दलों के नेता हैं और बहुत सारे लोग आ रहे हैं।
जी
और बार-बार फिर जयदीप जी की बात को आगे रखूंगी कि सिर्फ एक चीज़ से जोड़ देना कि ये धर्म किसी एक पार्टी से रिलेटेड है या सिर्फ उसी का एक नैरो पर्सपेक्टिव है, मैं कहती हूँ उसको व्यापक रूप पर देखने की ज़रूरत है। और अगर उस दृष्टिकोण से देखेंगे तो सही में राजनीति भी, क्योंकि सभी पार्टियों की राजनीति भी है, और मैं कहूँगी कि अगर राजनीतिक रूप से, मैं कहूँगी मैं अगर किसी भी पार्टी की तरफ से, तो आप शामिल होइए या उस आस्था से जोड़िए अपने आप को। अगर आप उसको संकीर्ण भावना से जोड़ देंगे तो अपनी राजनीति को भी संकीर्ण करेंगे, मेरा ये मानना है।
ठीक है, समीर जी आपको जोड़ना चाहता हूँ, उसके बाद मैं अपना सवाल जोड़ लूँ उसी में साथ में, फिर आप अपनी बात रख लीजिएगा। उसमें जैसे कई विपक्षी दलों के बयानों को हमने देखा, उन्होंने कहा कि देखिए आडवाणी जी को निमंत्रण देकर हिदायत भी दे दी गई कि मत आइए, मुरली मनोहर जोशी जी के साथ वही हुआ, साध्वी ऋतंभरा के नाम लेते हैं, उमा भारती के नाम लिए जाते हैं, विनय कटियार के नाम लिए जाते हैं कि वो तमाम लोग थे जो तस्वीरों में अदालती मुकदमों को जिन्होंने झेला है, तस्वीरों से वो गायब हैं। और उसके बाद फिर इन पांच नामों का उत्तर प्रदेश की सियासत में तो खूब जिक्र है क्योंकि अयोध्या वहां पर केंद्रित है कि आप इन पांच को तो बुला रहे हैं लेकिन ये कहाँ है। जब पिछली बार भी भूमि पूजन हुआ था तो उस दिन भी उस पंडाल के अंदर भी इन नामों में से कोई नहीं था, कोई सरयू के किनारे बैठकर दिए जला रहा था लेकिन वहां तक आने नहीं दिया। तो विपक्षी पार्टियां इसको जरूर ये बात याद दिला दिलाकर लोगों के बीच में कह कर ये बताना चाह रही हैं कि अवसर हम नहीं बना रहे, हम जो विरोध कर रहे हैं वो इस बात का कर रहे हैं कि अवसर भारतीय जनता पार्टी की ओर से और नेताओं की ओर से बनाया जा रहा है।
देखिए, मुझे लगता है कि राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र जो ट्रस्ट बना हुआ है, यह उसका अधिकार है किसको बुलाना किसको नहीं बुलाना। बाईस जनवरी के लिए उसने इन्वाइट किया हुआ है। मुझे लग रहा है कि सिर्फ बाईस जनवरी के लिए अगर विपक्ष के कुछ नेता को लगता है कि जैसे उद्धव ठाकरे को नहीं बुलाया गया है या किसी अन्य नेता को नहीं बुलाया गया है, तो ये तो नहीं कहा गया है कि बाईस जनवरी के बाद आप अयोध्या दर्शन करने नहीं आ सकते, आपका प्रवेश वर्जित है। भाई आप उसके पहले एक चक्कर मार के आओ, बाईस तारीख के बाद आप जा सकते हो, आप रोज दर्शन करने जा सकते हो, आप सारे सांसदों को लेकर जाओ, अपने विधायक को लेकर जाओ, आपको किसने रोका है? ये ये कह देना कि बाईस तारीख को हमको नहीं बुलाया है, इसमें राजनीति हो रही है, एक समय सीमा है भाई, किसको बुला ना बुलाया क्षेत्र क्षेत्र का अधिकार है। उन्होंने आपको नहीं बुलाया, लेकिन आपको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी इसका राजनीतिक लाभ ले रही है, आपको राजनीतिक लाभ नहीं मिलेगा, तो आप भाई बंबई से लेकर अयोध्या तक की पदयात्रा करो, दर्शन करो, आपको किसने रोका है? आपको पूरा मीडिया में माइलेज मिलेगा। आप अपने कैडर को बताओ कि भाई मंदिर का दर्शन करना चलना है सबको, आप सबको लेके जाओ। मुझे लग रहा है विपक्ष को यह चिंता नहीं करना चाहिए कि राम जन्मभूमि क्षेत्र ट्रस्ट ने किसको बुलाया, किसको बुलाकर आने के लिए मना कर दिया। मुझे ऐसा लगता है उनको अपनी राजनीति देखना चाहिए, अपना देखना चाहिए कि वो इस मंदिर निर्माण में कितना सहभागी हो रहा है। अब जब इतना भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है तो मुझे लगता है कि पुरानी जो खटास रही है, जो पुराने दूरियां रही है, उसे छोड़कर उन्हें इसमें शामिल होना चाहिए। लेकिन अब वो भारतीय जनता पार्टी से कहते हैं कि इसको राजनीति देख रहे हैं, लेकिन विपक्ष भी इसमें अपनी राजनीति देख रहा है। उन्हें भी इस बात की चिंता है कि अगर हम जाएंगे तो हमारे मुस्लिम वोट बैंक का क्या होगा। अखिलेश यादव कहते हैं भगवान जब बुलाते तब जाना होता है। सोनिया गांधी अभी तक निर्णय नहीं कर पा रही जाएंगी कि नहीं जाएंगी। ममता बनर्जी ने तो स्पष्ट बोल दिया कि मैं नहीं जाऊंगी, क्योंकि ममता बनर्जी को पता है कि उसका 37 परसेंट का जो वोट बैंक है और जो मुस्लिम वोट बैंक है वो सब चले जाएंगे, नब्बे दिन के बाद लोकसभा चुनाव में जाना है, मैं कैसे जवाब दूंगी अगर राम जन्मभूमि के निर्माण में चली जाऊंगी मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में। तो मुझे लग रहा है कि सभी राजनीतिक दलों का अपना अपना इसमें राजनीतिक एजेंडा छुपा हुआ है। विपक्ष भी ये कहकर कि भारतीय जनता पार्टी इसके अंदर राजनीति कर रही है, भारतीय जनता पार्टी आरोप लगाकर विपक्ष भी अपनी राजनीति को कहीं ना कहीं 2024 के लिए साधने की कोशिश कर रहा है। तो राजनीतिक समीकरण सबके अपने सेट है, लेकिन जनता के बीच किसका इसका असर पड़ेगा ये तो चुनाव परिणाम के बाद तय हो जाएगा।
मैं एक छोटी सी बात बोलूंगा, देखिए कांग्रेस को तो बिल्कुल भी इस मामले में घबराना नहीं चाहिए।
ठीक है, आपको जोड़ना चाहता हाँ।
पिछले जो तीन राज्य हैं, जो पांच राज्यों में से तीन राज्यों में चुनाव हुए, अगर हम उनको देख लें तो कांग्रेस ने मध्य प्रदेश में अपने आप को हिंदूवादी पार्टी बनाने की कोशिश की, हनुमान चालीसा और क्या क्या किया, उसी तरह छत्तीसगढ़ में किया। इन सब राज्यों में खासतौर से मध्य प्रदेश में जो कांग्रेस का मुस्लिम वोट बैंक है वो तैंतीस फीसदी बढ़ गया। बाकी अगर तीनों राज्यों को मैं मिला लूं तो लगभग बारह फीसदी से लेकर बीस फीसदी तक मुस्लिमों ने ज़्यादा, मुसलमानों ने ज़्यादा वोट कांग्रेस को दिया। तो जबकि उन्होंने ये हर बार कोशिश की कि वो मंदिर चले जाएं, उन्होंने हनुमान का कर दिया, रामपथ गमन जो है छत्तीसगढ़ में कर दिया, तब भी उनको मुस्लिम वोट ज़्यादा मिला। तो कांग्रेस के लिए तो ये बिल्कुल भी प्रश्न नहीं होना चाहिए कि उन्हें जाना चाहिए कि नहीं जाना।
चलिए, और आप दोनों ने मुझे लगता है कि जिसको हम कह सकते हैं कि सुझाव भी दे दिए, खासतौर पर वो जो पदयात्रा वाला सुझाव अगर ऐसा कुछ होते दिखता है तो हम हम हमेशा कहते हैं कि इस शो में जो बातें होती हैं फिर वो बाद में भारतीय राजनीति के भविष्य में भी देखी जाती है। तो समीर जी कह रहे हैं अगर अलग अलग राज्यों से अलग अलग पार्टियों की पदयात्रा अयोध्या तक दिखाई दे तो भी हमको आश्चर्य नहीं होगा, और उस आइडिया का क्रिएशन कहाँ है वो भी हम कह सकते हैं। जयदीप जी, अब जो राजनीतिक जवाब है, मैं जो सवाल करना चाहता हूँ वो ये है कि जिस बारे में लगातार विपक्षी पार्टियां विरोध कर रही हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी ने उस जवाब को पहले से तैयार कर लिया था? और वो इस संदर्भ में मैं पूछ रहा हूं कि कल जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, यानी कि उनतीस तारीख को, क्योंकि जब हम शो को रिकॉर्ड करेंगे बाद में भी इसके चले हिस्से चले, उनतीस तारीख को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अयोध्या में एक बात कही कि आप सिर्फ Ram Mandir को क्यों देखते हैं या जन्मभूमि को क्यों देखते हैं, हमने जो अयोध्या में किया है, उस शहर में जो हम एयरपोर्ट दे रहे हैं, वहाँ पर जो भक्त आए उनके विकास के लिए जो हम बातें कर रहे हैं, हम जो सड़कों को बना रहे हैं, हम जो वहाँ पर अतिथि गृह बना रहे हैं, हम वहाँ पर जो रेलवे स्टेशन बेहतर कर रहे हैं, हम जो नई ट्रेनों की सौगात दे रहे हैं, तो अगर कोई ये कहे कि हम सिर्फ धर्म की राजनीति करते हैं तो दूसरा पक्ष कौन देखेगा जो विकास की राजनीति है। काशी कॉरिडोर का वो उदाहरण देते हैं, महाकाल कॉरिडोर का उदाहरण देते हैं। तो ये जो राजनीतिक जवाब है कि जहां लोग कहें कि आप धर्म छूते हैं, तो वो बोल रहे हैं कि हम तो सारे पहलू छूते हैं, जो विरोध करना चाहता है वही एक चश्मे से हमारा विरोध कर रहा है। तो क्या ये पहले से तैयार प्लान था या एक बेहतर जवाब होगा लोकसभा चुनाव के दौरान पर जब ये जवाब उठे, या जवाब धर्म का ही रहेगा?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी को तो अपना काम करना और जवाब देने की जरूरत नहीं, बल्कि उनको पता है कि जिस तरह के कार्य वो कर रहे हैं उसके उकसावे में विपक्ष जो कुछ भी बोलेगा वो उनके खिलाफ ही जाएगा। ये जिसको कहते हैं ना चारा है मछली का जो डाला गया है, और इस अब वो फंस जाएंगे। जो बात हो रही थी कि आप Ram Mandir का विरोध कर सकते हैं या नहीं कर सकते, आप बुलाए जाने ना बुलाए जाने, लेकिन बुला लिया और फिर भी नहीं गए तो फिर फंस गए। तो ये तो ऐसा ट्रैप है जिसको निकलना मुश्किल है। और आपने जो दोनों बातें कही, मैंने अपने पहले वक्तव्य में भी यही जवाब दिया कि सम्मिश्रण है विकास और भावनाओं का। कुछ दलों ने केवल भावनाओं पे काम किया, कुछ दलों ने केवल विकास पे काम किया। इन्होंने केवल Ram Mandir की भावना को ध्यान नहीं रखा, इन्होंने उसके आसपास के पूरे इकोसिस्टम जिसको हम कहते हैं उसका ध्यान रखा। और ये भारत के तीर्थ स्थलों की क्रूर सच्चाई है कि तीर्थ स्थलों में उस तरह की सुविधाएं नहीं दी गई, उसका विकास नहीं किया। खुद महात्मा गांधी ने काशी विश्वनाथ मंदिर की गंदगी को लेकर जो बयान दिया है वो इतिहास में दर्ज है। उसकी गंदगी को लेकर जितनी लानतें उन्होंने दी, हमने काशी विश्वनाथ काशी विश्वनाथ कर दिया, लेकिन वो गंदा पड़ा है, गलियों में घुसने की जगह नहीं है, बदबू आ रही है, कचरा पड़ा हुआ है, लोग वहां जाएंगे तो रुकने की जगह नहीं है, शौचालयों की व्यवस्था नहीं है। अगर इस तरह की व्यवस्थाएं कोई पार्टी कर रही है तो उसकी दृष्टि ठीक है। हम बुनियादी काम नहीं करेंगे और केवल वोट मांगने जाते, ये मैं केवल भाजपा के लिए नहीं कह रहा हूं, ये दूसरी पार्टियों के लिए सबक है। आप सबक लीजिए कि भारत में वर्षों से जो काम स्थगित थे, विलंबित थे, आप वो नहीं करेंगे और सोचेंगे जनता आपको वो अगर देती भी रहेगी, क्योंकि दूसरा किसी ने विकल्प खड़ा नहीं किया, किसी ने बड़ी लाइन नहीं खींची। कोई बड़ी लाइन की खींच के बता देगा कि महाकाल कॉरिडोर ऐसा भी दिख सकता है, काशी विश्वनाथ के मंदिर के आसपास से जब हम सारा अतिक्रमण हटा देते हैं तो इतना सुंदर और भव्य हो सकता है, वो रुकने की व्यवस्था हो सकती है टूरिज्म के लिए। उसको हम बाहर जाते हैं तो हमको लगता है कि हमसे कमजोर इतिहास वाले राष्ट्रों ने अपने इतने छोटे छोटे इतिहास को इतने तरीके से समेटा है, उसको ऐसे भव्य पर्यटन स्थल में बदल दिया है, उनकी अर्थव्यवस्था में उसका इतना बड़ा योगदान है। हम भी वहां टिकट लेकर जाते हैं, पैसे लेते हैं और चीज़ों को देखते हैं। क्या भारत में इतनी समृद्ध ऐतिहासिक विरासत को, धार्मिक विरासत को उस तरीके से नहीं समझ, और बाहर के छोड़िए देश के लोग जिस तरीके से गिरधर परिक्रमा करते हैं, मथुरा वृंदावन जाते हैं, तिरुपति बालाजी जाते हैं, वहाँ पे केरल के तमाम धर्म स्थलों में जाते हैं, यहाँ पर पशुपतिनाथ से लेकर काशी विश्वनाथ से लेकर महाकाल से लेकर सब जगह शिरडी जाते हैं, तो उन धर्म स्थलों में Hindustan के ही लोगों की इतनी ज़्यादा आस्था है कि कोई किसी ने तय कर लिया कि नए साल पे तो जाना ही है, रामनवमी में तो जाना ही है, नव जो दो नवम पड़ती हैं पूरे नवरात्रे उसमें हमको वैष्णो देवी जाना ही जाना है।
शिरडी शिरडी
क्यों वैष्णो देवी का विकास नहीं होना चाहिए? अगर करोड़ों लोग वहाँ जा रहे हैं और पुरानी सरकारों ने अगर तुष्टिकरण की खातिर इसको तवज्जो नहीं दी है तो दूसरी पार्टियों के लिए तमाचा है, सबक है कि आप करोड़ों लोगों की आस्थाओं को दरकिनार करके राष्ट्र में राजनीति नहीं कर पाएंगे। राजनीति लोगों के लिए होती है, वोट लोग देते हैं, देश लोगों का है, और लोगों की उन आस्थाओं को दरकिनार करके अगर आप राजनीति करेंगे तो गलत है। एक सवाल जो आपने पूछा था उसका जवाब छूट गया है। भारतीय जनता पार्टी के पुराने नेता जिन्होंने इस तरह के आंदोलन में, इस तरह की पूरी प्रक्रिया में लंबी भूमिका निभाई है, उनकी वहां उपस्थिति नहीं होना भारत भाजपा की अंदरूनी नीति हो सकती है, रणनीति हो सकती है, राजनीति हो सकती है। क्या उनको सचमुच निमंत्रण देकर ये कहा गया कि मत आना, ये सब अफवाहें हैं, बातें हैं, क्या ऐसा हुआ हमें पता नहीं है। लेकिन हम लोग जिन्होंने इस आंदोलन को देखा है शुरुआत से अभी तक, जो भी लोग उस आंदोलन से जुड़े थे, चाहे वो साध्वी ऋतंभरा हो, मुरली मनोहर जोशी हो, लालकृष्ण आडवाणी हो, यदि प्राण प्रतिष्ठा के समारोहों के दृश्यों में उनकी भी उपस्थिति होगी तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छा ही होगा। वो क्यों नहीं है ये मुझे नहीं पता, लेकिन अगर होगा तो उसका प्रभाव भी अच्छा ही होगा। जो लोग नींव को सींचते हैं, कंगूरों के सज जाने पर अगर उनको भुला दिया जाता है तो इमारत में प्राण प्रतिष्ठा में प्राणों की कुछ कमी नजर आती है।
और जैसा आपने कहा, मुझे लगता है इस वाक्य के साथ लवकुश तिवारी का एक कमेंट आया। हाँ, मैं एक कमेंट और लेना चाह रहा था, लवकुश तिवारी का कमेंट आया और जैसा हमने कहा ना आज हम लाइव हैं, कमेंट की सारी भावनाएं आज एक जैसी हैं, वो कमेंट भी जय श्री राम का ही है, लेकिन जैसा हमने वादा किया था अपने तमाम दर्शकों से कि हम नाम पढ़ेंगे तो वो नाम पढ़ना जरूरी था। जी,
नहीं नहीं, जो जयदीप जी ने बात कही मैं बिल्कुल उसी धारा में ही बोल भी रही हूँ। और मुझे लगता है कि कल जैसे मैं देख रही थी, आप अयोध्या एयरपोर्ट को ही ले लीजिए, आज उसकी ही बात होनी भी चाहिए थोड़ी। तो पूरा जो एयरपोर्ट है, अगर पर्यटन की दृष्टि से भी आप देखें, इस तरह से बनाया गया, उसकी संरचना हुई है, क्योंकि अब वेस्ट की जैसे राहुल कह रहे थे, बाहर में तो टूरिज्म कॉरिडोर्स होते हैं, तो यहाँ क्यों नहीं अयोध्या में को एक बिंदु मानकर एयरपोर्ट जो है उसके उसको अंदर तक आप देखें, जिस तरह से एक चौपाई है, हर चीज़ जहाँ परिलक्षित होती है, तो पर्यटन की दृष्टि से भी और पर्यटन से हम रेवेन्यू को भी जोड़ दें, उस दृष्टि से भी ये बहुत ज़्यादा मुझे लगता है कि एक एंगल अच्छा है देखने लायक। तो हमको कहीं ना कहीं बार बार मैं ये बात कर रही हूँ जो उन्होंने कहा कि इसको बिल्कुल विकास से जोड़कर, आधारभूत संरचनाओं से जोड़कर हमें देखना भी चाहिए और उसको पीछे नहीं करना चाहिए।
और जो शब्द सर ने भी कहा, मैं भी वही कहना चाहूँगा कि समग्रता से अगर इस विषय को देखा जाए, सिर्फ धार्मिक दृष्टिकोण से नहीं, तो ज़्यादा बेहतर होगा। और आज खास तौर पर जब ये बड़ा अवसर है, जब हमको दिखाई दे रहा है कि अयोध्या में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं, हमने भी कोशिश की कि आपके पसंदीदा शो को आपके बीच में लाइव किया जाए। ये तमाम चर्चा आप दोबारा Amar Ujala पर देख सकते हैं, हमारे तमाम पैनलिस्ट ने जो बात कही उनके हिस्सों को आप देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, अयोध्या में किस तरीके से तमाम जो काम हो रहे हैं, जो निर्माण काम हो रहे हैं, जो आपको राम भक्ति दिखाई दे रही है, ज़मीन पर जो दिखाई दे रही है, Amar Ujala वो कवरेज भी आपके लिए लेकर आया है। कई ऐसे वीडियो हैं जो हम आपके बीच में लेकर आ चुके हैं, उस Ram Mandir की तैयारी से लेकर जन्मभूमि पथ तक, ये सब कुछ देखने के लिए और इस चर्चा को भी अपने तमाम दोस्तों के साथ, बिल्कुल तमाम दोस्तों के साथ, और आगे भी नए साल पर भी, 22 जनवरी के दिन भी, उससे पहले भी अयोध्या से जमीनी कवरेज हम आपको दिखाएंगे। वो सब कुछ देखने के लिए इस चर्चा को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और Amar Ujala परिवार की ओर से आपको, आपके चाहने वाले और आपके पूरे परिवार को नए साल की भी ढेर सारी बधाई के साथ अपना वक्त देने के लिए आप सभी का और आप हमारे दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।